कि कहना बड़ा सरल है, करना बड़ा कठिन है। समझना, कहना बड़ा सरल है। किसी को कुछ कह देना, किसी को कुछ सिखा देना, किसी को उपदेश के दो शब्द सुना देने, किसी को प्रवचन दे देना, किसी को सलाह दे देनी, बड़ी सरल है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं। संसार में कई लोग ऐसे हैं जो कह सकते हैं, लेकिन बहुत कम लोग ऐसे हैं संसार में जो कर सकते हैं। इसीलिए हमारे यहाँ लिखा गया कि कहना बड़ा सरल है, करना बड़ा कठिन है। कहने वाले लोग संसार में भरे पड़े हैं, भर भर कर लोग ऐसे हैं संसार में जो कहते रहते कहते रहते कहते रहते, लेकिन करने वाले बहुत कम हैं। और मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जीवन में समझना, आपके शब्दों की असर तब ही होगी जब आपके भीतर में वो आचरण होगा, तो ही आपके उपदेश की असर होगी, वरना आपका उपदेश बेअसर हो जाएगा। और इसीलिए संसार में प्रतीत होता है, देखा जाता है कि हम आदमी को दस बार बोले फिर भी वो सुनने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि आपके भीतर में ही वो आचरण नहीं, आपके भीतर में ही वो शक्ति नहीं, आपके भीतर में ही वो तेजस्विता नहीं, आदमी कैसे सुनेगा। और इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं, जीवन में समझने की कोशिश कर लीजिएगा, पहले करना शुरू करो फिर कहना शुरू करो। जीवन में हम जीवन ऐसे जीते हैं, हम चाहे करते हो न करते हो, लेकिन बच्चों को बोध देते हैं, तुमको ऐसा करना चाहिए, तुमको ऐसा करना चाहिए, तुमको जीवन ऐसा जीना चाहिए। अरे मैं तो यहां तक कहता हूं कि आप उतना ही कहने के हकदार हो जितना आप कर सकते हो। जो चीज आप कर नहीं सकते वो कहने के आप हकदार नहीं हो। हम सुधर्म स्वामी की प्रवचन के पाठ के ऊपर से बोलते हैं, लेकिन हम भी उतना ही बोलने के हकदार हैं जितना हम कर पाते हो। और हम कर नहीं पाते हो और फिर भी आपको कहे तो वो शब्दों की आपके ऊपर कोई असर नहीं होगी। और इसीलिए मैं आपसे जीवन में कहना चाहता हूं कि जीवन में समझ लीजिएगा, कहना बड़ा सरल है, करना बड़ा कठिन है, और करे उसकी ही कीमत है। इसलिए परमात्मा ने जो चार दुर्लभ चीजें बताई, चत्तारी पर मंगाणी दुल्हाणी जंतुनो माणु सत्तम सुई श्रद्धा संयम अम्मी अवीर्य। कहा कि सबसे पहले नंबर में मनुष्य जन्म दुर्लभ, दूसरे नंबर में श्रवण, धर्म का श्रवण दुर्लभ, तीसरे नंबर में श्रद्धा, वो सुने हुए के ऊपर श्रद्धा बैठ जाए वो दुर्लभ, और चौथे नंबर में कहा कि संयम वीर्य, कार्य करने के लिए भीतर से जो उत्साह जगना चाहिए, जो भाव जगना चाहिए, वो बड़ा कठिन है। और उत्साह नहीं जगता, भाव नहीं जगता, इसलिए करने का मन नहीं होता। और इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जीवन में समझ लीजिएगा, यह संसार में एक सूत्र दिमाग में बराबर बिठा लीजिएगा, कहना बड़ा सरल है, करना बड़ा कठिन है।
और इसलिए मैं तो कई बार कहता हूं कि यह संसार में GYANCHAND बहुत ज्यादा है। कौन? GYANCHAND. ज्ञान इतना बांटते फिरते हैं संसार में। और आजकल तो आप लोगों के व्हाट्सएप संसार की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है। सुबह सुबह इतनी ज्ञान की बातें मिलती है कि लगे कि संसार के जो लोग ये मैसेज भेज रहे हैं वो भी इतना समझ जाए तो वो भी संसार त्याग करके निकल जाए। और इसीलिए मैं कहता हूं कि संसार में GYANCHAND बहुत ज्यादा है, करमचंद बहुत कम है। ज्ञान देने वाले बहुत ज्यादा है संसार में, लेकिन कर्म करने वाले बहुत कम है। और इसीलिए हमारे यहाँ लिखा गया है कि कर्मण्येवाधिकारस्ते, तुम्हारा अधिकार कर्म के ऊपर है, कर्म करते जाओ तभी आपका कल्याण होगा। और इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जीवन में ये सूत्र बराबर समझ लेना, कहना बड़ा सरल है, करना बड़ा कठिन है। और करने के बाद में ही कहने की असर होती है, करने के बाद में ही कहना सार्थक होता है। परमात्मा महावीर ने साढ़े बारह साल साधना करी, उसके बाद में केवल ज्ञान की प्राप्ति हुई, उसके बाद में उपदेश दिया। पहले खुद को तैयार किया, खुद के ऊपर काम किया, खुद की साधना करी, और उसके बाद में उन्होंने जब उपदेश दिया तो ये हुआ कि हजारों लाखों करोड़ों लोगों का कल्याण वो कर पाए। और इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं, यदि आप आपके बच्चों को सिखाना चाहते हैं, समझाना चाहते हैं, कुछ कहना चाहते हैं, उनको सही मार्ग पर लाना चाहते हैं, तो कहने से कुछ नहीं होगा, करने से होगा। आपका आचरण सही होगा तो आपके संतान सही मार्ग पर ही जाएंगे, और आपके संस्कारों में, आपके आचरण में कहीं ना कहीं कमी रहेगी तो आपके संतान भी गलत मार्ग पर जाएंगे। ये कान खोलकर सुन लेना।
प्रेम भक्ति, आराधना, प्रवचन के अद्भुत संगम से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें GuruPrem Mission की यूट्यूब चैनल को और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।